हलो एवरिवन सलाम नमस्ते आदाब चत शरी अकाल केम छो कैसे हैं आप लोग मैं हूँ आपका भाई आपका दोस सुनिल यश्पाल और एक बार फिर से आप लोग मेरे साथ हैं आपके अपनी चनल बापा बुट पे और एक बार फिर से हूँ मैं थाइलेंट की काफी परिशान हो गया हूँ सवाल को लेकर क्योंकि जितने भी लोगों के पास मेरा बॉट्साप नमबर है जो भी लोग में को इंस्ट्राग्राम पे फॉलो करते हैं यार मोस्ट आप सब ने मेरे को एक ही पिक्चर सेंड किया है और एक ही सवाल पूचा है कि क्या ये सच ह है और यहां पर मैं बात करा हूँ कि यार एक जो एक छोटा सा एक चका इंड़ा फर्टी से ने एक पिक्चर शेर किया है जिसके उपर ऐसा लिखा हुआ है कि आने वाली नौ तारिक से वीजा और राइवल यहां पर फ्री होने जा रहा है और राइवल वीजा के लिए आप डेट नहीं है किसी भी जगा पर किसी भी प्लेटफॉर्म के उपर की नौ तारिक से वीजा और राइवल यहां पर फ्री होने जा रहा है बिकॉज आप लोग आप खूद अंदर स्रेंड कर सकते हैं कि दो साल के बाद जब कोई कंट्री ओपन होती है तो एक अच्छा खासा सोर्स है और फिलाल अगर आप लोग बात करें तो आने वाले कुछ टाइम के लिए तो शायद यह फ्री होना पॉसिबल नहीं भी हो सकता है जो खबर की आप लोग बात करें जिसे एक पिक्चर की आप लोग बात करें शायद आपकी दुआओं की वज़ा से और आपके इंत दूस होती है तो उसके लिए यहां पर एक रॉयल गैजट होता है और जब तक रॉयल गैजट यहां पर नहीं आ जाता किसी भी चीज के उपर आप लोग ट्रस्ट मत करिए क्योंकि यहां पर कभी भी कुछ भी चेंज हो सकता है लाइक आप किसी भी चीज के लिए शोर नही हो सकते जब तक आपके आपके हाथ में रॉयल गैजट ना हो जब तक रॉयल गैजट को खुद पढ़ ना ले खुद देख ना ले तो प्लीज भाई आप फिला लिए मत सोचना कि नो तारिक से फिरी हो रहा है कहीं आप लोग ट्रेवल करें और आप जो वीजा के लिए जो आ ऐसे नहीं देंगे तो प्लीज एसी गलती मत कीजिएगा इसके साथ सब्सक्राइब एक सवाल और है जो काफी लंबे अरसे से काफी लंबे टाइम से चला आ रहा है जब से यहां पर थाइलेंड के अंदर लोगों ने आना स्टार्ट किया जब से ट्रेवल लोगों ने करना इसको यहां पर अलाओ करते हैं क्या कोविक्स वेक्सिन अलाओ है कोवी शील्ड अलाओ है लाइक यहां पर जितनी भी अलग अलग कंट्रीज की वेक्सिन जो यहां पर इसी चीज़ को लेकर भी एक नया यहां पर एक अपडेट आया है कोविड नाइटीन वेक्सिन यहां पर आपको बतारते तहुन क्योंकि यह क्यों आफ टैशु आफिन वेसिन लिया हूं रहा को फिक्षिन्प बेस्ट के अंधर कोई इसके अलावा वो पने स्टुर ठाईन से त्रह्ज लें हैंでき तो आप उसकी टेंचेन बिल्कुल भी मत लीजी कि हमारी वैक्सिन वहां पर अलाओ होगी कि नहीं होगी उसके साथ एक चीज और यहां पर लिखी गई है कि फुली वैक्सिनेटेड का मतलब क्या होता है कि काफी लोग यह भी पूछ रहें कि फुली वैक्सिनेटेड मतलब ऐसा तो नहीं है कि हमको बूस्टर भी लेना पड़ेगा उसके बाद ही हम लोग फुली वैक्सिनेट बोला जाएगा ऐसा नहीं है भाई फुली वेक्सिनेशन का जो मतलब है उसका मतलब यहाँ पा लिखा हुआ है कि आपका जो second dose है जो वेक्सिन का आपको दूसरा dose लगता है उस dose को लगे हुए at least आपको 14 दिन हो जाने चाहिए at least 2 हकते निकल गए हो उसके बाद आपको fully वेक्सिनेट बोलते हैं ऐसा नहीं है कि वेक्सिन का असर जो है वो देखने में लगबग 14 दिन निकलते ही है यहाँ पर तो आप लोग इस बाद को दिमाग में लेके चलिए कि fully वेक्सिनेट का मतलब यह है कि second dose के बाद 14 दिन के gap रखने के बाद आप लोग travel कर सकते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि आपको booster ही लेना पड़ेगा उसके बाद ही आप लोग fully vaccinated होंगे तो भाई यही कुछ चोटे-चोटे सवाल दें सोचा कि चलिए इसका जो आंसर अपने भाईयों के साथ आज शेयर कर लिए जाए अपने भाई को इन सवालों का जवाब भी दे दिया जाए क्योंकि मैंने बहुत सारे भाई confused हो रहे थे और मैं नहीं चाहता है कि मेरे कोई भी भाई जो भी यहापर ट्रैवल करें जो भी फैमिली से आपर ट्रैवल करें उनको किसी भी तरह का कोई भी confusion रहना चाहिए तो आई होप यह जानकरी कहीं न कहीं आपके काम जरूर आएगी तो इसी उमीद के साथ मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में तब तक अपना ख्याल रखी है अपनी फैमिली का ख्याल रखी है आसपोड उसका ख्याल रखी है हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और डटे रहिए भूलेगा नहीं मेरा नाम मैं हो सुनेल यह शपाल आपका भाई आपका दोस्त और यह है आ का पने चनल बबबब बबबब शीया